हेलो फ्रेंड्स वेलकम तू मैं चैनल और आज हम बनाएंगे बहुत सॉप्ट और स्पंजी धोकला हमारे टीप्स को फॉलो करते हुए अगर आप धोकला बनाओगे तो बिल्कुल आपका धोकला सॉप्ट बनेगा तो यहाँ पे मैंने लिया है धोकले के लिए एक बाउल बे है दो पिंच हल्दी और हाप टीज्पून साइटरिक एसिड तो साइटरिक एसिड भी यहाँ पर जरूरी है मेडिकल स्टोर में या केक स्टोर में आपको यह मिल जाएगा जहां पर केक का मट्रेल मिलता है तो यहाँ पर मैंने एक बरतन लिया है उसमें मैं आड़ कर अब हम दो टेबल स्पून शूगर इसमें आड़ कर देंगे इसके साथ हमने दो पिंच हल्दी और हाप टी स्पून साइटरिक एसिद भी इसमें आड़ कर दिया अब हम टेस्ट के अनुसार मतलब मैंने यहाँ पे लिया है हाप टी स्पून नमप इन सब चीजों को हमें अच्छे से मिक्स करना है अब यहाँ पर मैंने 100 ml पानी लिया है अब थोड़ा थोड़ा पानी डालके हम इसका बैटर बना लेंगे और यहाँ परकार में थोड़ा थोड़ा पानी में शोड़ कामेय को आदाओं दालके इसका बटर्प बनाऊंगे तो बैटर को हमें पाच मिनित के लिए इसे मिक्स करना है तो एंश टेप बोहुत जरूरी है ताकि आपका बैटर फ्लफी बने तो आपको इसी तरह से एक की डायरेक्शन में घुमाती हुए इसे मिक्स करना है तो पाच मिन्ट हो चुके हैं मैंने इस वह अच्छे से मिक्स कर लिया है अब हम वन टेबल स्पून इसमें ऑईल एड करेंगे और एक मिनिट के लिए फिर से मिक्स कर देंगे तो ओयल भी इसमें मिक्स हो चुका है अब हम लाश्ट में डालेंगे इनो तो हमें सबसे लाश्ट में इनो डालना है एक पैकेट इनो इसमें मैंने अड़ कर दिया अब इनो डालने के बाद हमें इसे बस दो सेकेंड के लिए मिक्स करना है इनो डालने के ज़ादा दे्र बाहर नहीं रखना मी्क्स कर दीया है मैंने आप सकते हमारा इस प्रकर बनाें आपको भी इस सी प्रकर बनाता है किन्सरेंंट do यह मुद्ध आपको से अगर आप के कए केग तीन निवсть नहीं होगा तो आप किसी भी कुकर के दब्बे में इसे बना सकते हैं तो अब मैं बैटर इसमें एड़ करूंगी तो यहाँ पे मैंने गयास पे एक बरतन रखा है कि डोकला बेक करने के लिए और उसमें इस प्रकार रिंग रखी है तो इस बरतन को पहले आपको 10 मिनित फ्री हीट करना है मिडियम फ्लेम पे तो यह फ्री हीट हो चुका है अब मैंने इसमें ढोकले का टीन रख दिया है अब इसे लो फ्लेम करके हम 20 से 25 मिनित के लिए बेक कर लेंगे तो जब तक हमारा ढोकला बेक हो रहा है हम साइड में एक बरतन में इसका तड़का बना लेंगे तो तड़के के लिए मैंने यहाँ पे वन टेबल स्पून ओईल लिया है जैस को आउन कर दिया है तो ओईल हमारा यहाँ पे गरम हो चुका है अब हम इसमें डालेंगे वन टी स्पून राई तो यहाँ पे वन टी स्पून राई के दाने मैंने ओईल में एड कर दिया है दो राई के दाने चटकने लग जाए तो उसके बाद हम इसमें एड करेंगे हरी मिर्ची तो यहां पर इस प्रकार लंबी-लंबी मैंने 3-4 मिर्ची को खट कर लिया है अब उसमें आइड कर दिया मैंने मिर्ची को अब हम डालेंगे 2 टेबल स्पून शूगर तो मिर्ची के बाद हमें शूगर डालनी है और सबसे लास्त में हम इसमें पाने आड करेंगे तो यहां पर मैंने 100 ml पानी इसके है दोस्तो हमारा ढोकला बन रहा है bigger तो यहां पर 100 ml पानी मैंने लिया है तडके के लिये वो हम सबसे लास्त में इसमें तडके में आड करेंगे तो सो एमेल पाने इसमें एड़ कर दिया अब हल्का सा उबाल आने के बाद मतलब जो शूगर हमने इसमें डाली उससे से मिक्स होने के बाद हम इसको जैस को बंद कर देंगे तो अब जैस को मैंने बंद कर दिया है यहां पर हमारा ढोकला भी रेडी हो चुका है आप देख सकते हैं इस प्रकार तुट्पी की सायता से आप इसे चेक कर लेंगे अब दोकले को हम थंडा होने रेंगे आप देख सकते हमारा तुट्पी क्लीन आ रहे हैं तो दोकला थंडा होने के बाद चाकू की सायता से हम इसे टीन से अलग कर लेंगे इस प्रकार तो यहाँ पर मैंने दोखला निकाल लेया है बाहर और हम इसे थंड़ वने के बाद कट करेंगे दोश्टो तो मैं आपको यहाँ पर दिखा हूंगी प्रेज करके कि हमारा दोकला किसना स्पंजी बनाएं आप देख सकते हैं बिल्कुल केक का स्पंज रहता है बिल्कुल वैसे हमारा डोकला बना है स्पंजी तो यहां पर मैंने इस तरह से कट कर लिया है अब हमने जो तड़का बनाया था उसे दोकले के ऊपर चमच की सायता से डाल देंगे तो इस प्रकार दोकले के ऊपर हमें तड़के को डाल देना है ताकि हमारा डोकला और स्पंजी बन जाए तो इस प्रकार हमारी रेसिपी रेडी हो चुकी है सबसे लाश्ट में हम इसे हरा दनिय से सजाएंगे कुछ इस तरह से तो आप देख सकते हैं हमारा डोकला बिलकुर स्पंजी है किस प्रकार इसको जाली आ चुका है